नमस्कार, एक्सप्रेसो कार महोर के सजरू में दुरुगटना ग्रस्त हुई है और इसमें एक बच्चे समेथ तीन लोग जो हैं वो गाइल हुए हैं जिला हस्पताल रियासी में तीनों गाइलों को इलाज देने के बाद एक बच्चे को बहतर इलाज के लिए जम्मू रैफर कर दिया गया है ये वो गाइल है जो इस दुरुगटना में गाइल हुए है एकस्पैसो जो कार थी वो सड़क से बाहर चली गई और काफी दूर तक थोड़ी नीचे की तरफ गई है और तीन गाइल हुए है इन से बादचीत करते हैं अभी एक बच्चे को रैफर भी किया गया है कहां से कहां आप जा रहे है थे और एकस्पैसा जो है दुरुगटना वो पेश आई है सर हम घर से थोड़ा सर बाहर रिक जा रहे थे हार सकेंटरी की तरफ वहीं सर ये आदस हुआ हमारे सर हाएटचे के तरफ। क्या हुआ था क्या संकूलन बिगड़ गया कौन ड्राइब कर रहा था आप सेर में खुद है कि असल में सर जे ड्राइब कर रहा था और सर गाड़ी सर थोड़ी मिसिंग कर रही थी त। वसवजे से सर थोड़ी बेरेक सर कंट्रोल नहीं हो पाया तो गाड़ी सर नीचे गरी कौन-कौन उसमें सवार था क्या आपका परिवार के सिदस से उसमें यह सर मैं था और मेरा बाई था सर और बीवी थी सर बीवी आपके साथ जो बैठे हुए है जी सर और एक बच्चा था क्या चारों को चोटे आई है जब तीन लोगों को ही आपके सर तीन कोई सर चोटे आई है नारमल आई है तो एक सर बिल्कुल सेफ है ठीक है आप तमाम लोग जी सर बिल्कुल ठीक है सर इस टाइम भी हम ठीक है तो यह जो बच्चा है आपका बाई आप कह रहे हैं यह इन्हें तो आपको बता दें कि बच्चे समेट तीन लोग गाइल हुए है एक्सप्रेसो जो कार है वो सड़क से कुछ नीचे की तरफ गई है और हाला कि तीनों की जो हालत है वो स्तिर है ठीक है लेकिन बहतर इलाज के लिए इंटर्नल इंजुरीस को चेक करने के लिए बच्चे को जो है वो जी एमसी जमू रैफर कर दिया गया है बाकी दोनों की जो हालत है तीनों की हालत जो है वो स्तिर है और चार लोग टोटल सवा थे जो जानकारी इन्होंने दी है और जिनमें एक शक्त जो है उन्हें ज्यादा चोटे नहीं आई हस्पिटरलाइज नहीं किया गया लेकिन तीन लोग डिस्टिक हॉस्पिटल रियासी पहुंचे हैं और अब यहां से इलाज के बाद निकल रहे हैं बच्चे को GMC जम्मू र ज़ो और यहां नहीं बचे को में और श्यादा ।